असलेम अलेकाम वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज हम बनाएंगे देशी चिकन का स्पाइसी करी रेसिपी बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनेगा एक बर जरूर ट्राइ करना आप लोग इसे बनाना बहुत ही आसान भी है जान आप चांवल या रोटी किसी के भी साथ ले सकते हैं इसे इसे बनाने के लिए हमें चाहिए देशी चिकन लिया हमें इने होफ के जिस अच्छे से वाश कर लिया है कि ओनिया है टू चौप कीविड टमाटर लिया है टमाटर का मैंने छिलका और बींच दोनों भी निकाल तो स्पून कुछ खड़े गरम मसाले तेजपता लाउंग दाल चीनी कबाब चीनी शाजी राख काली मिर्च बड़ी लाइची ओई लिया है फूर स्पून करे मसाले आइट कर देंगे इसी के सादा आइट कर देंगे ओनियां इसे अच्छे से फ्राइब करेंगे हम दो से ती कुछ करी पता हैं करेंगे इसे बी फ्राइ करेंगे हम इसी के सीचादा एक करेंगे अ यचारपार चुछ बाच पेस्ट करेंगे लाजनाओ अधे लाजनाओंपनी अच्छ कोई प्राइच करिदे करेंगे नियून ही जात छाइट करेंगे शाच एक साशेव coincließ Wenn प्रता दो से तीन मिनिट फ्राइब करना है इसके अंदर कि इसी के साथ आइट कर देंके टमाटर वाइन टमाटर है यह आइट करेंगे चाट मसाला पाउडर धनिया पाउडर ब्लैक पेपर पाउडर हाफ हाफ स्पून एट किया है मैंने इसे भी अच्छे से फ्राइब करेंगे थोड़ा सा वाडर एट करेंगे हाफ कप उतना अब इसे हम पेशर को करका डगका लगा कर त्री फोर विजिलाय तक को करेंगे क्योंकि यह चिकन थोड़ा हाड रहेगा दो से तीन विजिला चुके हैं यह अच्छे से कुख हो चुका है और यह अच्छे से नरम हो चुकी है अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे इसे के साथ आड़ कर देंगे कोकोनेट पाउडर इसे भी भूनना है हमें हारे में ट्रैट की है तूग स्पीसेस में कट कर लिया है कुछ पुदीना और कोथिमेर भी आड़ करेंगे अच्छे से भूनते जाएंगे इसे अच्छे से भून चुका है उसके बाद हम रेट चिली डालेंगे रेट चिली पौडर हमें लास्ट जाल में आड़ करना है टू स्पून है यह रेट चिली पौडर एमली का पाल्प लिया है मैंने टू स्पून उतना इसके से थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे पानी आड़ करके हम इसे फिर से मीडियम फ्लेम पर रखकर पांच मिनीट के लिए अच्छे से कुक करेंगे आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी आड़ कर सकते है पुदीन और कोथी मेर भी आड़ करेंगे इसमें मैंने वन स्पून खशखश का पाउडर आड़ किया है इसे के साथ दो चे तीन इलाईची का पाउडर भी आड़ करूंगे अब इसे हम मीडियम फ्लेम पर रखकर कूप कर लेंगे दो से तीन मिनिट रड़ी हो चुका है हमारा स्पाइसी देशी चिकन रेसिपी बहुत ही टीस्टी और यम्मी बनेगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए सब्स्राइ झाल झाल